क्रितिका सिंग ने यूट्यूबर वर्सिस आक्टर के बीच चल रही डिबेट पर कही ये बात रियालिटी शो का हिस्टा बनने पर भी तोड़ी चुपपी वेल धरम पतनी फेम क्रितिका सिंग इन दिनों काफी ज्यादा लाइम लाइट में बने हुई है अब अक्टरस का एक इंटर्व्यू इस वक्ट सोशल मेडिया पर काफी तेजी से वाइरल हो रहा है जिसमें क्रितिका ने यूट्यूबर वर्सिस आक्टर के बीच पर चल रही डिबेट रियालिटी शो का हिस्टा बनने और अपने को कंटेस्टेंट फेमान खान को लेकर क्रितिका से इंटर्व्यू में जब पूछा गया कि अब धरमपत्नी ओफेर हो चुका है तो ऐसे में उनके आगे के प्लांस क्या है इस पर क्रितिका कहती हुई नज़र आई कि मैं अभी काफी सारी वर्क्शॉप अटेंड कर रही हूँ और मैं काफी सारे साउथ में ऑडि ज्यादा नहीं चानती अगर मुझे कभी चांस मिले किसी रियालीटी शो का हिस्सा बनने का तो मैं खत्रा करना ज्यादा पसंद करूंगी यहां क्रितिका कहती हुई नज़र आई कि वो खत्रों की खिलाडी को करना ज्यादा पसंद करेंगी बिग बॉस की कमपैरिजन में और अगर फ्यूचर में उन्हें कभी बिग बॉस का ओफर मिला तो वो यह शो कर भी सकती है और नहीं भी इन सब के लावा क्रितिका कहती हुई नजर आई कि वो जलक दिखलाजा का भी पार्ट बनना चाहती है इसलिए वो डांस भी सीख रही है क्योंकि उन्हें डांस अभ वो यूट्यूब पर आ रहे हैं कमाने के लिए इस पर उनका क्या कुछ गहना है इस पर क्रितिका ने कहा कि वो जियर श्रंकर के बयान से अगरी करती है कि जो आक्टर है वो भी यूट्यूब पर आ सकता है चैनल क्रेट कर सकता है और उसके जो मन है वैसे व्लॉक्स बना सक क्रितिका फांट के साथ च्छो धरम पतनी में नज़रा चुकी है इस बारे में जब खृतिका से पूछा गया कि फांट के साथ रियूनियन के बारे में उनका क्या प्लान पर क्रितिका कहती हुई नजर आई की वो एक शाय पर्सन है और पूरी टीम में से उनके सिफ आकाश से ज्यादा बात होती है क्योंकि आकाश भी एक इंटरोवोट परसन है ऐसे में चांट में काफी ज्या-धा अच्छे से बातशीत कर लेते हैं वही क्रितिका ने बिग बॉस चलक दिखला जा और काफी सारे मुद्दों पर खुलकर इस इंटर्व्यू के दौरान बात शीत की बला आपका क्रितिका के दिये स्टेट्मेंट पर क्या कुछ है कहना हमें कॉमेंट्स दे जरूर बताए ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें